क्या आपको पता है कि इस ब्रह्मांड में 15% जो मैटर है वही विजिबल है, उसी की सारी चीजें बनी हुई हैं जो हम देख पाते हैं। ये पूरे ब्रह्मांड को बनाने वाला जो 85% मैटर है उसे हम देख नहीं सकते। यानी कि ये पृथ्वी, जल, पेड़, पशु पक्षी, पत्थर, पहाड़, तारे, सूरज, ये जितना भी है सब कुछ ये सिर्फ फिफ्टी पर-, फिफ्टीन परसेंट से बना है, फिफ्टीन, पंद्रह परसेंट। बाकी का जो 85% है वो मैटर अननोन है, उसे हम देख नहीं सकते, वो क्या है हम नहीं जानते, कैसे इंटरैक्ट करता है क्या वो नहीं जानते। सोचो पूरा ब्रह्मांड 85% हम समझ नहीं पाए। जितने लोग ये बोलते हैं कि साइंस के पास सब चीज का जवाब है, तो दोस्तों dark matter का जवाब साइंस के पास भी नहीं है। और आज इसी चीज के बारे में हम बात करना चाहते हैं। हम जैसे हम कोई चीज देख पा रहे हैं, जैसे हम कोई सामने चीज देख पा रहे हैं, तो कैसे देख पा रहे हैं? जब कोई भी वस्तु इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस के साथ रिएक्ट करती है या उसके साथ इंटरफेरेंस क्रिएट करती है, उसे हम देख पाते हैं। जैसे कोई भी वस्तु है उसे हम देख पा रहे हैं क्योंकि लाइट उससे रिफ्लेक्ट होकर हमारी आंखों पर पड़ रही है। जो लाइट रिफ्लेक्ट होकर आंखों पर पड़ रही है वो वस्तु हमें उसी कलर की नजर आती है। जैसे कोई ब्लू चीज है तो वो ब्लू क्यों है? कभी आपने सोचा है ब्लू क्यों है? उस पे लाइट पड़ रही है, वो वस्तु एक लाइट स्पेक्ट्रम में सारी लाइट को ऑब्जर्व कर ले रही है, लेकिन ब्लू को ऑब्जर्व नहीं कर रही है, इसलिए वो ब्लू को वापस छोड़ दे रही है। इसलिए हमारी आंखों को वो वस्तु ब्लू नजर आती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को ही लाइट आप कह सकते हो स्पेक्ट्रम में, जो विजिबल, जो स्पेक्ट्रम में विजिबल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती है उसे ही लाइट कहा जाता है। अब ये लाइट dark matter के साथ रिएक्ट नहीं करती, इसीलिए पूरे ब्रह्मांड का 85% जो मैटर है हम उसे देख नहीं पाते, लेकिन वो है। अब ये कैसे पता कि वो है? देखो, साइंटिस्ट ने पता लगाया कि ऐसी कोई चीज है जो पूरे ब्रह्मांड को बनाती है, जो हमारी गैलेक्सीज की मूवमेंट को कंट्रोल करती है, जो स्पेस में लाइट के मूवमेंट को कंट्रोल करती है। ऐसी कोई एनर्जी, ऐसी कोई शक्ति, ऐसा कोई मैटर है, लेकिन हम उसे देख नहीं सकते क्योंकि हमारी आंखों की क्षमता सिर्फ यही है कि हम वही चीज देख सकते हैं जिसका संबंध विजिबल स्पेक्ट्रम पे विजिबल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का है। जो चीज पर लाइट पड़ती है वही हमें नजर आती है, अगर लाइट नहीं पड़ेगी हमें नजर नहीं आएगा। लेकिन क्या दुनिया में सिर्फ लाइट ही ऐसी चीज है जो किसी चीज को विजिबल बना सकती है? हाँ, हमारे लिए तो वही है, लेकिन किसी और एनर्जी के लिए, किसी और पावर के लिए, किसी सुपरनैचुरल पावर के लिए कोई अलग एनर्जी भी हो सकती है जो चीजों को विजिबल बनाती है। dark matter को हम डायरेक्टली नहीं देख सकते, लेकिन उसके द्वारा लाए गए पूरी दुनिया में चेंजेस को हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया गैलेक्सीज कैसे मूव करती हैं, गैलेक्सीज एक्सपैंड क्यों नहीं होती, वो उसी पेस से क्यों घूम रही हैं, या स्पेस में ऐसे बहुत सारे फेनोमेना हैं जिसको dark matter कंट्रोल करता है।
लोगों ने बहुत कोशिश की कि वो कोलाइडर वगैरह से आ, ऐसी एनर्जी का पता लगा पाएं, पार्टिकल्स का पता लगा पाएं, लेकिन साइंटिस्ट अभी तक फेल हो गए हैं और किसी को भी नहीं पता कि 85% मैटर है क्या और ये कैसे चलता है। बहुत सारे लोग इसको आत्माओं और घोस्ट से भी जोड़ते हैं। ये टॉपिक थोड़ा सा फनी हो सकता है, लोगे, लगेगा लोगों को स्टूपिड नॉनसेंस लगेगा, लेकिन एक बार मेरी बात सुन लो। देखो, dark matter ऑब्जर्व हम तभी कर सकते हैं जब वो कोई चीज को फेरबदल करे। भूतों के साथ भी यही होता है, आत्माओं के साथ भी यही होता है। हम उन्हें डायरेक्टली नहीं देख सकते, लेकिन आपने फिल्मों में भी देखा होगा, काफी फनी है ये कि वो जब चीजों को हिलाते हैं तब हम उसको देख सकते हैं, हम डायरेक्टली उस एनर्जी को, उस चीज को फील नहीं कर सकते। एक थ्योरी ये भी कहती है कि dark matter और कुछ नहीं, इस दुनिया की एक अदर साइड है, एक अलग पर्सपेक्टिव से देखने वाला Dimension है जिसे हम नॉर्मल आंखों से नहीं देख सकते। यहां पर मरने के बाद आत्माएं, एनर्जीज चली जाती हैं जो कि ज्यादातर ब्रह्मांड का हिस्सा बनाती हैं, और इसी में शायद ईश्वर वास करते हैं, इसमें ही परमात्मा वास करते हैं, और इसमें भी जितनी आत्माएं हैं या ऐसी जो भी चीजें हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते वो वास करती हैं। पॉजिटिव एनर्जी, नेगेटिव एनर्जी, ये सभी इसी Dimension में वास करते हैं और ये पूरी दुनिया 85% उसी Dimension की बनी हुई है। ऐसा भी लोग मानते हैं कि ये Dimension एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम की तरह है जिसमें कभी ग्लिच आ जाता है, जिससे हम ऐसी चीजों को ऑब्जर्व और देखने लगते हैं जो हमें नहीं देखनी चाहिए। तो कहने को तो लोग ये भी कहते हैं कि हमें हमारी दुनिया में ही दो दुनियाएं चल रही हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ये भी मानते हैं कि सिर्फ होक्सेस है, इसकी कोई भी सच्चाई नहीं है। बात जो भी हो, लेकिन dark matter को अभी तक हम समझ नहीं पाए हैं। लेकिन हम ये जरूर समझ पाए हैं कि इस दुनिया में ऐसा जरूर कुछ है जिसे ना हम देख सकते हैं, ना हम उसके ऊपर कोई स्टडी कर सकते हैं, ना कुछ भी हम अभी तक पता लगा पाए हैं। साइंस अभी भी बहुत पीछे है और ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो हमें एक्सप्लोर करनी है और शायद हम अपने जीवन काल में उनको कभी एक्सप्लोर नहीं कर पाएंगे। मानव सभ्यता एक दिन जरूर खत्म होगी और वो कितना साइंस को गेन कर पाएगी, कितनी नॉलेज उससे पहले गेन पर कर पाएगी, इसको कोई कह नहीं सकता। ब्रह्मांड अनंत है और ब्रह्मांड में जरूर जीवन होगा। ब्रह्मांड में ऐसे आइडेंटिटी जरूर होंगी जिसे हम कभी समझ नहीं पाए। हमसे भी स्मार्ट कुछ बीइंग्स हो सकते हैं और वो शायद हम पे नजर रखे हुए हैं। आप मुझे अपनी राय बताइए कमेंट सेक्शन में। क्या आपको लगता है कि साइंस के पास हर चीज का जवाब है? साइंस के पास किस चीज का जवाब नहीं है? कमेंट सेक्शन में लिखिए और उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर बात करेंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.